दोस्तों फाइनली हरियाणा HTET का ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है शुरू कर दी गई है। जब आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो यहां पर भी देखेंगे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर HTET 2023 का लिंक दे दिया गया है और यहां पर इनका डिटेल नोटिफिकेशन आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में मिल जाएगा। आप जिस भी माध्यम से डाउनलोड करना चाहते हैं यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर इनका ऑनलाइन अप्लाई का जो लिंक है वो जारी कर दिया गया है, जिस पर क्लिक कर कर आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आइए पहले कुछ जानकारी नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग समझते हैं, फिर आगे की हम जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। सबसे पहले आप सभी का जो रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है 30 अक्टूबर से स्टार्ट किए गए हैं। लास्ट डेट 10 नवंबर 2023 तक रखे गए। करेक्शन विंडो 11 नवंबर से लेकर 12 नवंबर के बीच में ओपन होंगे। कोई भी गलती होगी तो इसे आप सुधार कर पाएंगे। बात करें इसके लिए फी क्या लगेंगे, तो जो कैंडिडेट एससी और फिजिकल हैंडीकैप होंगे, हरियाणा स्टेट के डोमिसाइल होंगे, उन्हें पाँच सौ रुपये देने होंगे एक पेपर के लिए। अगर आप अप्लाई करेंगे तो वही आप दो लेवल के लिए यानी दो पेपर के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको नौ सौ है और तीनों पेपर के लिए करेंगे तो बारह सौ रुपये आपको देने पड़ेंगे। आगे हम आपको क्लियर कर देंगे कि पेपर वन के लिए क्वालिफिकेशन क्या होगी और लेवल टू के लिए यानी पेपर टू के लिए अप्लाई करेंगे तो क्या आपकी क्वालिफिकेशन होगी और यहाँ पर लेवल थ्री के लिए अप्लाई करेंगे तो क्या क्वालिफिकेशन होगी। अब जो कैंडिडेट एससी और फिजिकल हैंडीकैप को छोड़कर बाकी जो भी कैंडिडेट हरियाणा स्टेट के होंगे उन्हें जो हज़ार रुपये पेमेंट देने होंगे लेवल वन के लिए, लेवल टू के लिए अठारह सौ है और लेवल थ्री के लिए चौबीस सौ है। बाकी आप अन्य राज्य से आप अगर आप बिलोंग करते हैं हरियाणा के अलावा तो आपका जो एप्लीकेशन फ़ी है आपका भी सेम है। लेवल वन के लिए आपको हज़ार है, लेवल टू के लिए अठारह सौ और लेवल थ्री के लिए चौबीस सौ रुपये है। अब इसके लिए आपको समझना होगा कि एलिजिबिलिटी क्या रखी गई है लेवल वन में और लेवल टू में क्या है, लेवल थ्री में क्या है। देखिए लेवल वन के तहत प्राइमरी टीचर के लिए आप आते हैं, इसमें आपकी क्वालिफिकेशन कम से कम इंटरमीडिएट होनी चाहिए पचास प्रतिशत अंकों के साथ, या तो आप पास है या अपेयरिंग है, दो सालों वाला डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन कोर्स किए हैं या स्पेशल एजुकेशन या बीईईडी अगर आपने किया है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। या और में देखेंगे टेन प्लस टू पैंतालीस प्रतिशत के साथ अगर आप पास है या अपेयरिंग है फिर भी एलिजिबल है। आपने डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन या स्पेशल एजुकेशन बीईईडी अगर आपने किया है फिर भी आप इसके लिए एलिजिबल है। इसके अलावा बताया गया बैचलर डिग्री एनी स्ट्रीम से अगर आप पास आउट है या अपेयरिंग है दो सालों वाला डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन या स्पेशल एजुकेशन बीईईडी अगर आपने किया है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी की जानकारी के लिए एक बार नोटिफिकेशन को आप जब डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर भी आपको पूरी जानकारी आपको बताई गई है, जिससे आप यहाँ से समझ सकते हैं। उसके अलावा जब आप नीचे आएंगे, अब लेवल टू के तहत क्लास सिक्स से एट वाले जो अभ्यर्थी है वो एलिजिबल होंगे, जो टीजीटी के रूप में काउंट किए जाते हैं। इसमें बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी स्ट्रीम से पचास प्रतिशत अंकों के साथ दो साल वाला डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होनी चाहिए, या आपने बैचलर डिग्री पचास प्रतिशत अंकों के साथ किया है, बीएड किया है या स्पेशल बीएड डिग्री है फिर भी एलिजिबल है। बारहवीं पास है पचास प्रतिशत अंकों के साथ, चार साल वाला बीए और बीएड अगर आपने किया है या बीकॉम बीएड किया है, इस प्रकार की डिग्री है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल है। बात करें लेवल थ्री में जो कि आपकी आती है पीजीटी लेक्चरर का है, तो अगर आपने मास्टर डिग्री कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। पचास प्रतिशत अंक होनी चाहिए, बीएड आपकी डिग्री होनी चाहिए। बाकी की सारी जानकारी आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर कर आप समझ सकते हैं। तो आइए आप जानते हैं इसके लिए अप्लाई कैसे करेंगे। इसके लिए इन, इनके वेबसाइट पर ही जब आप आएंगे तो यहाँ पर online registration for HTET exam 2023 का लिंक मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट करेगा। एक ऑप्शन मिलेगा click here for new registration, जिसके सामने क्लिक करना है, सारी टर्म एंड कंडीशन पढ़ना है और सबमिट एंड प्रोसीड के विकल्प पर क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपका जो भी पूरा नाम होगा यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करते समय ध्यान रखें एबीसीडी का बड़ा अक्षर, छोटा अक्षर, कोई भी सिंबल, कोई भी अंक आप यहाँ पर जरूर दें। उसी पासवर्ड को दोबारा डालें, अपना एक मोबाइल नंबर डालें, ईमेल आईडी डालें और यहाँ से कोई भी एक आईडी कार्ड चुनना है, या तो आप आधार कार्ड, पैन कार्ड कुछ भी चुन सकते हैं और आईडी कार्ड नंबर यहाँ पर डालें। यहाँ पर आपको देखना है कि आप इसके लिए एलिजिबल है या नहीं, इस पर टिक करें और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करें। इस प्रकार आपका पासवर्ड सफलतापूर्वक क्रिएट होता है। आप ओके वाले विकल्प पर क्लिक करें। आपने जो नंबर दिया होगा उस पर एक ओटीपी आपको मिला होगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल आउट करनी है। बाकी एक ऑप्शन नीचे में वेरीफाई का मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे ओटीपी वेरीफाई होगा। ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर आपको बोला गया है कि देखिए, अगर आप मान लीजिए तीनों लेवल के लिए एलिजिबल है तो आप तीनों लेवल के लिए एक बार ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे। वही आपका जो शुल्क है वो आपको अलग-अलग यहाँ पर लेवल के लिए आपको अलग-अलग देने होंगे। जैसा कोई कैंडिडेट पीआरटी के लिए एलिजिबल है लेवल वन के लिए तो वो इस पर क्लिक करेंगे। कोई टीजीटी के लिए एलिजिबल है तो लेवल टू वाले पे टिक करेंगे। कोई अगर पीजीटी के लिए एलिजिबल है तो यहाँ पर लेवल थ्री वाले पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर टीजीटी में आपको सब्जेक्ट चुनना होगा कि कौन सा सब्जेक्ट आपको रखना है। उसके अलावा पीजीटी में भी आपको यहाँ से सब्जेक्ट आपको चुनने की आवश्यकता होती है और एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है सेव एंड कंटिन्यू का, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए, हम अब वीडियो बनाने के लिए आपको बता रहे हैं कि तीनों का आप जिसके लिए भी एलिजिबल है आप क्वालिफिकेशन देखिए, जिसकी जानकारी हमने बता ही दिया उसी के लिए आप यहाँ पर टिक करें। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आपके सामने ये फॉर्म खुलेगा जिसमें कुछ बेसिक जानकारी पहले से ही फिलअप रहेगा। जैसे आपका नाम, यहाँ पर माता जी का नाम डालेंगे, पिताजी का नाम डालेंगे, फैमिली आईडी है तो डालें, अन्यथा छोड़े। जहाँ पर ये स्टार आप देख रहे हैं रेड में बना है वो डिटेल डालना जरूरी है, बाकी की डिटेल आप स्किप कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ के लिए यहाँ पर कैलेंडर मिलता है। सबसे पहले आपको साल डालनी है तो आप यहाँ से जो साल है यहाँ से बढ़ा घटा भी कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर जो भी मंथ है, मंथ के लिए यहाँ से इसको आप बढ़ा घटा सकते हैं और डेट यहाँ से चयन करेंगे, इस अनुसार डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। जेंडर आप अपना बताएंगे, मोबाइल नंबर देखने को मिलेगा, पैन कार्ड नंबर देखने को मिलेगा, आप अपना कैटेगरी बताएंगे किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद जो आपकी कैटेगरी होती है, कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो भी सर्टिफिकेट होता है, जैसे ओबीसी में एनसीएल होते हैं या एनसीएल नहीं तो यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट बोला गया, तो कास्ट सर्टिफिकेट आप बताएंगे कि किन के द्वारा बना हुआ है। ये जो सर्टिफिकेट होता है कई सारे लेवल पे बनता है, आरओ लेवल पे बनता है, आरओ लेवल बता सकते हैं, या एसडीएम लेवल से एसडीएम बताएंगे, डीएम लेवल से तो डीएम बताएंगे, जो भी लेवल से बना है वो यहाँ पर लिखेंगे। सर्टिफिकेट नंबर ऊपर वाले में देना है और सर्टिफिकेट कब बना है वो इशू डेट यहाँ पर कैलेंडर के माध्यम से उससे आप चयन करेंगे। उसके अलावा अगर आप दिव्यांग है तो इस में जानकारी को फिल करेंगे। बाकी आपको नीचे आना है, यहाँ पर कैंडिडेट का बैंक डिटेल डालनी है, उनका अकाउंट नंबर, बैंक का नाम, आईएफएससी कोड, ब्रांच का नाम डालना है। कैंडिडेट के शरीर में किसी भी प्रकार के कोई निशान हो, चाहे वो कटा का हो, जला का हो, वो आप यहाँ पर बताएंगे। साथ ही साथ आप किस एरिया से बिलोंग करते हैं, वो शहरी है तो अर्बन चुने, ग्रामीण है तो यहाँ पर रूरल को आपको सेलेक्ट करना है। बाकी अगर आप हरियाणा स्टेट से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर एस करें और आपको होम स्टेट यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर आप हरियाणा से बिलोंग नहीं करते हैं तो यहाँ पर नो करें और आप अपना होम स्टेट यहाँ से बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर सेंटर प्रेफरेंस के लिए आपको इतने सारे ऑप्शन दिए गए, आप कहाँ सेंटर रखना चाहते हो उसे आप यहाँ से चयन करें और एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू का, जिस पर क्लिक करना है। अब अगला जो डिटेल आता है इसमें आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है, जो कि बताया गया है कि ये 50 के बी में होगा। फोटोग्राफ आपका जो होगा लेटेस्ट होनी चाहिए, व्हाइट बैकग्राउंड पे होनी चाहिए, इसको आप यहाँ से अटैच करेंगे। सिग्नेचर आपकी व्हाइट पेज पे और ब्लैक पेन से होनी चाहिए, इन बातों को ध्यान रखिएगा। लेफ्ट या राइट यहाँ पर सिर्फ बोला गया कि थंब इमेज, मतलब कि आपकी जो अंगूठा का निशान होता है उससे आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। बाकी सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में पूरी जानकारी आपको दिए गए हैं कि लेवल वन के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या होगी जो आप देख लेंगे, लेवल टू के लिए क्या है और लेवल थ्री के लिए क्या है वो आपको यहाँ पर बताए गए हैं। बाकी यहाँ पर पूरी जानकारी को रीड करें। यहाँ पर आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करना है, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जैसे हमने आपको बताया कि हमने तीनों लेवल को चुना था, तो यहाँ पर हमें तीनों लेवल की जानकारी डालनी होगी। अगर आप सिर्फ पीआरटी के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको पीआरटी की जानकारी को फिल करनी होगी, जिसमें सबसे पहले बेसिक जानकारी है मिडिल क्लास। यहाँ पर देखेंगे कोई भी स्टार नहीं लगा है। अगर आप पे लागू होता है आपके स्टेट में मिडिल क्लास का भी अगर मार्कशीट मिलता है तो वो जानकारी को फिल कर सकते हैं, जिसमें रोल नंबर, बोर्ड का नाम, पासिंग ईयर, मार्क्स सिक्योर्ड में आपको जितने नंबर प्राप्त हुए होंगे उसकी जानकारी आप यहाँ पर बताएंगे। साथ ही साथ क्या परसेंटेज आपकी थी उसकी जानकारी आप बताएंगे। देखिए अगर आप पे लागू नहीं होता है तो इस डिटेल को आप छोड़ेंगे।
डायरेक्ट आपको सेकेंडरी में टेंथ की जानकारी फिल करनी है। टेंथ की क्या रोल नंबर है, बोर्ड क्या है, पासिंग ईयर क्या है, कितने नंबर आपको मिले हैं, क्या परसेंटेज है और कौन से डिवीजन है वो बताएंगे। इसी अनुसार आपको इंटरमीडिएट की जानकारी इस वाले बॉक्स में आपको फिल करनी है पूरी जानकारी। नीचे आएंगे, यहाँ पर हायर और प्रोफेशनल जो डिटेल है उससे फिल करनी होगी। तो इसमें क्या भरना है समझिए। जैसे अगर मान लीजिए आप पीआरटी के लिए अप्लाई करते हैं तो क्वालिफिकेशन देखिए कि पीआरटी जो कि लेवल वन के तहत आता है इसमें क्या चाहिए। तो इसमें आप जान रहे हैं इंटरमीडिएट चाहिए, तो इंटरमीडिएट की जानकारी आपने ऑलरेडी फिल आउट कर दिया है। अब यहाँ पर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन या आपके पास स्पेशल एजुकेशन होगा या बीईईडी होगा तो इसकी जानकारी आपको फिल करनी होगी। तो आप देख लेंगे इनमें से कौन सा क्वालिफिकेशन आपके पास है। जैसे मेरे केस में मेरा बीबीईडी है, यहाँ पर मैं उससे फिल करूंगा, इसका जो रोल नंबर है उससे फिल करूंगा। साथ ही साथ अब यहाँ पर आप कहाँ के इंस्टीट्यूट से पास आउट है उसकी जानकारी आप यहाँ पर आप बताएंगे। उसके अलावा यहाँ पर देखिए आपका जो भी बोर्ड हो या आपकी यूनिवर्सिटी जो होगी उसकी जानकारी देंगे, पासिंग ईयर बताएंगे, कितने नंबर आपको मिले हैं, परसेंटेज क्या है, डिवीजन क्या है वो बताएंगे। इसके अलावा आप टीजीटी के लिए भी एलिजिबल है और टीजीटी वाला भी क्वालिफिकेशन को फिल फिल करते हैं। जैसे अगर आप बीएड भी कर रखे हैं तो यहाँ पर बीएड की भी जानकारी आप फिल कर सकते हैं, डीएलएड भी कर रखे हैं तो उसकी भी जानकारी फिल कर सकते हैं। तो आप अपने अनुसार जो भी आपके पास हायर और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है उससे ऐड करें और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करें। बाकी और भी ऐड करना है तो ऐड क्वालिफिकेशन पे क्लिक करके और भी ऐड कर सकते हैं। अब अगला डिटेल आता है जिसमें आपको एड्रेस की जानकारी फिल करनी है, जो भी आपकी हाउस नंबर हो और जो भी आपका वार्ड नंबर हो, ये जो भी जानकारी है परमानेंट डिटेल है, जहां आपकी जन्म हुई है वो बताएंगे, विलेज बताएंगे, पोस्ट ऑफिस, तहसील, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट और पिन कोड को बताएंगे। अगर आपका परमानेंट करस्पॉन्डेंस सेम है टिक यहाँ पर कर दीजिए, दोनों फिल होगा, अलग अलग है तो अलग अलग जानकारी को फिल करें और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब आपके सामने फॉर्म का प्रीव्यू सेक्शन आता है, पूरी जानकारी एक बार आप मिलान करेंगे, सभी जानकारी सही हो तो यहाँ से आप सेव करें, कोई डिटेल गलत है तो अभी आप एडिट कर सकते हैं। डिटेल अगर आपका सही है, सेव करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड फॉर पेमेंट डिक्लेरेशन का, जिस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन देनी है। एक ऑप्शन यहाँ पर देखिए पेमेंट का आ जाता है कि पेमेंट आप पर कितना लागू हो रहा है वो देखेंगे। अब यहाँ पर पेमेंट का दो लिंक दिए गए, लिंक वन और लिंक टू। अब जिस भी लिंक से पेमेंट करना चाहते हैं उस लिंक पर क्लिक करें, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करें, थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके सामने पेमेंट गेटवे खुलेगा। आप किस माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं उसे चयन करेंगे, कार्ड नंबर डालेंगे, कार्ड होल्डर नेम यहाँ पर डालेंगे, कार्ड नंबर डालेंगे, एक्सपायरी मंथ ईयर और सीवीवी डालेंगे और यहाँ से पेमेंट पूरा करेंगे और इसका प्रिंट निकाल कर आप रख लेंगे। बाद में आप चाहे तो यहाँ से ऑलरेडी जो रजिस्टर स्टूडेंट है इस पर जब क्लिक करेंगे अपना मोबाइल नंबर पासवर्ड जो बनाया है उससे डालकर लॉगिन कर कर भी आप प्रिंट ले सकते हैं। तो ये इसकी पूरी प्रोसेस थी haryana tet का फॉर्म भरने का और पूरी जानकारी के लिए एक बार नोटिफिकेशन को रीड आउट करेंगे, सारा डाउट कंफ्यूजन आपका दूर हो पाएगा। बाकी हमारा ये अपडेट अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें इस प्रकार की लगातार अपडेट के लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।